हालो फ्रेंद्स मेरा नाम है साप्षी सुच्टेवा आज की वीडियो में आपको बताते हूं कि हम अपनी पापर प्रेसेंटेशन के अंदर अगर किसी पी तरह की शेप्स वगरा लगाना चाहें तो वह हम कैसे लगा सकते हैं देखिए यह प्रेसेंटेशन मेरी स्टार्टिं से मैंने बना रकी हैं तो इसे में मैं चेंजिस करके आपको बताथे मुं लाइक मैं यह में यह व ले ने यहाँ जाते हैं पुछ हों ब्रॉइंग शेप्स retro और यह से जर्द सकति हैं यह में आपको वर्ड मेंसिखा चुके हैं हैं यह अपने यह ले ली अब इस पे क्लिक करती हूँ तो इसका फॉर्मेट टूल बार उपर हाइलेट हो जाएगा देखिए वही एडिट करना चाहती हूँ शेप के अंदर कुछ एडिट करते हैं प्रॉइंट्स आ जाएंगे तो मैं इनको इस तरह से भी कर सकते हैं आऐसे को बढ़ाना चाहेंए जैसे बहुत बहुत पबुछ जाएंगे आप उन्ही कर सकते हैं ऐसे भी ले सकते हैं ठीक है तो देखे वह रहने कर लिए मैंने और यहां से मैं कलर मीचेंश कर सकते हैं जैसे आप कलर चाहेंगे हम कलर भी हों पर चेंज कर सकते हैं तो इन कलर्स के अलावा कुछ अपने कोडिंग कलर लेना चाहें तो ऊफ मैं ले लेते हैं तो तक ही लगेगी कुछ लुप नहीं दे रही है तो तो यह ले देते हैं देखते हैं अर हम इटशेप को में Chrien कर देते हूं तो कर्था किने थे हैं या की ट्राइंगल ले ले ली है या फिर मैं यहां से इस तरह के रूंद में कि इसको ऐठा के हैं लगाइन ही है उत्भी आप नए वेज़ ले श।क्षा 25 बेना चाहें तो आप यह भी ले सकते हैं अपने कोटिंग जैसे भी आप चाहें ले सकते हैं और फिर इन के बादि के आप लिए घ्राइट säga यह लिए सकते हैं इसके अलाव兩 इसके अंदर आप कोई टेक्स्च्च्र सप्लाई करना चाहें तो आप texture भी apply कर सकते हैं देखिए काफी एच्छा stylish होता है यह सब कुछ चपन करते हैं तो देखिए ठीक है बहुत easy process होता है जब हम इनमें work करते हैं अब इसको और बढ़ाना चाहें आप इसको बढ़ा सकते हैं इसके बात होते हैं इसकी outline बनाना cie color change करना चाहें कोई भी दे ऑसकते हैं width बढ़ाना चाहें आप यहांसे width कर सकते हैं soft edges कर सकते हैं देखिए जैसे मैंने edges को soft किया तो मेरी outline काफी हद तक change हो गई तो मैं चाहते हूं जैसी है वैसी मेरी preset करते ठीक है बेबल करना चाहें embossing effect तो आप emboss भी कर सकते हैं emboss करते हैं देखिए हमारी outline की embossing effect highlight हो रहा है ठीक है फिर आहां पर इसके अंदर कुछ भी text लिखना चाहते हैं तो मैंने word art का style दे लिए कि मैं कि text में लिखना चाहते हूं देखिए क्लिक करते हूं यह style आ गए मेरे पास में इस style में लिखना जाओंगी तो इसी shape में right click करते हूं और यहां पर करेंगे edit text अब मैं जो भी matter लिखना चाहते हूं तो मैं यहां पर टाइप कर सकते हूं और मैं इसको select कर लेती हूं इसको मैं size बढ़ा देती हूं अब आप इसके अंदर और भी options कर सकते हैं जैसे कि मैंने इसको select किया है और text की feeling फिर से वही gradient जैसे भी आप चाहें दे सकते हैं picture को फिल करना चाहें तो texture को फिल करना चाहें तो आप वो दे सकते हैं देखिए और text की कोई outline बनाना चाहें तो आप outline भी बना सकते हैं text के अंदर को effect बनाना चाहें तो आप text का भी effect बना सकते हैं इस तरह से हुल है तो यह स्टाइल आपके पास है जैसर आप बनाना चाहे आंप बना सकते हैं अब ब्रिंग टुन्स सैंडिय के हमेरे पास ये और इस इमेज को मैं यह इस शेप को मैं फेर पर्ट पे श्टैना जाती हैं और सथे ऊस लिए अब फड़न ना प्रेश्टी वह वापिस आप फिर मैंने वोला इसे बिंटू फ्रंट कर दीजे तो फ्रंट में आ गई तो इस तरह से हम लोग ग्रूप में इस वादव सौरी इने बैक और फ्रंट में ला सकते हैं सेलेक्शन पेन जिब हम करते हैं तो यह हमें बताता है कि हमारे पास सिस्टम कितने शेप से हैं सन हमने लिया हुआ है स्माइल पेस हमने लिया हुआ है टाइटल हमने है और एक हार्ट शेप हमारे पास है ठीक है रोटेट करना चाहें आप रोटेट कर सकते हैं अलामेंट करना जाएंगे left right center जो भी आप देना चाहें को कर सकते हैं हाँ आप grouping करना चाहें तो आप इसको और उसको group भी कर सकते हैं दोनों को मैंने एक साथ से लिख हैं और यहां से आप इने ग्रुप कर सकते हैं कि जब भी मैं pick करूगी तो यह दो जो shapes है वो एक साथ उठेंगी यहां से आप इनके size को कम और जादा भी कर सकते हैं हाइट में भी width में भी जैसा आप चाहें वैसा आप changes कर सकते हैं तो देखें जैसे मैं home पे गई मैंने इसके अंदर यह शेप ली और उसके टूलबर हाइलाइट हो और उसके टूलबर के coding मैंने यहां पी work कर दिया ठीक है ना दे हाइलाइट हो जाते हैं यह वही शेप की एफेक्ट से विजो भी आप एफेक्ट में उसके reflection भी दिखाना चाहते हैं तो आप देखा सकते हैं देखें आप लाइन जो देना चाहें वह आप दे सकते हैं मुझे शेप तरह की चाहिए outline की विर्थ को बढ़ाना है तो आप वह आप भी बढ़ा सकते हैं यह देखें यह सारे स्टाइल से एरेंज है वही bring to front, send to back, grouping, ungrouping करना यह सारे options आप कर सकते हैं तो आप इसको पहुत easily process में कर सकते हैं यह lines में है curve line जैसे भी आप लेना चाहें आप ले सकते हैं बाहर क्लिक करेंग यह line आपकी draw हो गई यह देखे अपने coding yellow node उठाएंगे आप जैसे भी इसको rotate करना चाहें कर सकते हैं अब एक circle ellipse जैसे भी आप बनाना चाहें आप बना सकते हैं तो shapes हमारे पास काफी हैं जो भी आपकी requirement हो जिस तरह कभी sign symbol जाहिए हो आप और easily यहां पर अपना बना सकते हैं काफी सारे style आपके पास यह पर highlight हो जाते हैं यह देखिए कुछ इस तरह की notes अगरा में आप कुछ title अगरा highlight करना चाहते हैं तो आप यह style भी ले सकते हैं ठीक है guys तो वीडियो मेरी अच्छी लगए तो प्लीज इसे share ज़रूर करेगा और like पी करिएगा और मेरी another videos के लिए आप हमारी website www.asana.com पे visit कर प्लीज लेखिए